नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल TECHMECHguruji में। दोस्तों हम बात करने वाले हैं BPSC 66 परीक्षा के बारे में। जी हाँ, अगर हम बात करते हैं बीपीएससी के सीएसई के एग्ज़ाम के लिए, तो आपको पता होगा उसका एग्ज़ाम का जो डेट है वो है 27 दिसंबर। तो फ्रेंड्स बहुत ही लेटेस्ट अपडेट आपके लिए लेके आ चुका हूँ दोस्तों। बीपीएससी का जो 66 आपका एग्ज़ाम होने वाला है सीएसई का, उसका ADMIT CARD कब तक जारी होने वाला है, उसके लिए यहाँ पर देखिए ऑफिशियल अपडेट आपके सामने मैं लेकर आ चुका हूँ। देखिए यहाँ पर कुल कितने सेंटर बनाए गए हैं, इसके अलावा सात सौ बयासी फॉर्म रिजेक्ट हुए हैं केवल एज की वजह से। उसमें जो कैंडिडेट्स ने अपने एज को कम भरा हुआ है या फिर वो ओवर एज हो चुके हैं लेकिन फिर भी फॉर्म को अप्लाई कर रखे हैं, तो ऐसे सात सौ बयासी कैंडिडेट के जो फॉर्म है वो रिजेक्ट किए जा चुके हैं। और तो ये आपका आंकड़ा जो है वो ऑफिशियल जारी हो चुका है, ऑफिशियल वेबसाइट पे इसका अपडेट हो चुका है। इसके अलावा आपका ADMIT CARD जो है वो कब से जारी होगा, उसका डाउनलोड करने का लिंक कब एक्टिव किया जाएगा, सब कुछ यहाँ पर हम देखने वाले हैं और समझने वाले हैं। दोस्तों आपका एग्ज़ाम जो है वो सत्ताईस दिसंबर को जो पहले से डेट तय की गई थी उसी दिन आपका करवाया जाएगा। इसके अलावा क्या इन्फॉर्मेशन दी जा रही है सभी कैंडिडेट्स के लिए ऑफिशियली वो हम देखने वाले हैं। तो जो फ्रेंड्स हमारे चैनल पर नए हैं, अभी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि कोई लेटेस्ट अपडेट हो, कोई नई इन्फॉर्मेशन हो, सबसे पहले आप तक पहुंच सके। चलिए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं और आपको ले चलते हैं बीपीएससी की Official website की तरफ और देखते हैं क्या अपडेट आया हुआ है आप सभी के लिए। तो फ्रेंड्स ये आपके सामने ओपन कर दिया हूँ, ये आपका Official website है बीपीएससी का। आप यहाँ पे देख सकते हैं BIHAR PUBLIC SERVICE COMMISSION 15 Jawaharlal Nehru Marg, Bailey road, Patna eight double zero double zero one, Bihar. अब देखिए दोस्तों हम बात करते हैं अपडेट के बारे में, तो यहाँ पर आप जाएंगे, स्क्रॉल डाउन करेंगे थोड़ा सा, तो यहाँ पे देखेंगे आपकी 9 तारीख को यहाँ पे दो अपडेट हुए हैं। पहला आपका यहाँ पे देखिए है regarding postpone of motor vehicle inspector. तो जो कैंडिडेट यहाँ पे मोटर व्हीकल इंस्पेक्टर का फॉर्म अप्लाई कर रखे थे वो ये बात जान लें, उनका जो एग्जाम है वो पोस्टपोन किया जा चुका है। और देखिए schedule to be held on seventeen eighteen September, जिसका एग्जाम सत्रह अट्ठाईस आपका दिसंबर को होने वाला था वो अब पोस्टपोन हो गया है। और तो आपको वेट करने होंगे नए विज्ञापन या फिर नए नोटिस के बारे में। जब आपका नया नोटिस जारी किया जाएगा तो आपका एग्जाम डेट वहाँ पर तय किया जाएगा। अब दोस्तों हम बात करते हैं देखिए sixty six combined preliminary competitive examination. अगर दोस्तों हम बात करते हैं कि छठवां जो आपका सीएससी का एग्ज़ाम होने वाला था बीपीएससी का, वो देखिए कब ऑर्गेनाइज करवाया जाएगा, तो आपको पता होगा 27 दिसंबर इसका डेट जो है वो है फिक्स। लेकिन आपका ADMIT CARD कब जारी होगा, इसके अलावा देखिए क्या अपडेट है आप सभी के लिए वो हम देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए दो आपके नोटिस अपडेट किए गए हैं, तो बारी बारी दोनों को मैं डाउनलोड करता हूँ आपके सामने और ओपन करके दिखाता हूँ क्या अपडेट आपके लिए भेजा गया है।
तो फ्रेंड्स ये देखिए आपके सामने नोटिस मैंने ओपन कर दिया है, बिहार लोक सेवा आयोग नेहरू पथ बेली रोड पटना का। आवश्यक देखिए सूचना क्या है। छठवीं संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा से संबंधित अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि उक्त प्रारंभिक परीक्षा रविवार दिनांक 27 दिसंबर 2020 को एकल बैठक यानी 12 मध्यापन मध्याह्न से 2 बजे तक अपराह्न तक, यानी दोस्तों इसका टाइमिंग है वो 12 बजे दोपहर से 2 बजे तक कंडक्ट करवाया जाएगा, यानी 2 घंटे का आपका एग्जाम होगा, जिसमें देखिए बिहार राज्य के 35 जिलों में आपके जो है सेंटर बनाए जा रहे हैं और 35 जिलों में यहाँ पर 888 जो है परीक्षा केंद्र जो है आयोजित किए गए हैं। तो देखिए 35 जिले में 888 के आपके परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। उक्त परीक्षा हेतु ADMIT CARD की बात करते हैं। उक्त परीक्षा हेतु ADMIT CARD यानी प्रवेश पत्र आयोग के Official website पर उपलब्ध कराए जाएंगे, जिसकी सूचना समाचार पत्रों आयोग के वेबसाइट के माध्यम से शीघ्र दी जाएगी। तो फ्रेंड्स जैसे आपका ADMIT CARD अपडेट होगा आपको न्यूज़पेपर के माध्यम से या फिर दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप तक पहुंचा दिया जाएगा। और देखिए प्रवेश पत्र यानी ADMIT CARD डाक द्वारा नहीं भेजे जाएंगे, तो आप डाक द्वारा ADMIT CARD के बारे में भूल जाइए। अब तो ये सिस्टम मैक्सिमम एग्जाम्स के लिए ख़त्म हो चुके हैं, तो आपको ऑनलाइन Official website पर जाकर वहां से डाउनलोड करके प्रिंट आउट निकालना होगा आपके ADMIT CARD का। उक्त परीक्षा हेतु प्रकाशित विज्ञापन में निर्धारित कट ऑफ डेट दिनांक 1/8/2020 के अनुसार कम उम्र एवं अधिक उम्र होने के कारण आपको जो नोटिफिकेशन जारी किया गया था, जो विज्ञापन आपका जारी किया गया था, उसमें आपको एज लिमिट की बात की गई थी। तो उसी के अनुसार देखिए यहाँ पे 782 अभ्यर्थियों को अनहरित किया गया किया गया है और जो अनहरित विज्ञा अभ्यर्थी हैं उनकी सूची आयोग के वेबसाइट है W W W dot B P S C dot B I H dot N I C dot in पर प्रदर्शित किया जा चुका है। जो भी अभ्यर्थी यहाँ पर अपने उनका फॉर्म रिजेक्ट हुआ है वो चेक कर सकते हैं। कैसे आपको चेक करना है, देखिए दिनांक 16/12/2020 को संस्था सोलह बारह दो हज़ार बीस को संस्था यानी संध्या के समय आपका 5 बजे तक ये साक्ष्य आपके साथ सामने आपत्ति आवेदन आयोग की तरफ से प्रस्तुत कर दिया जाएगा। वहाँ से आप अपना आपत्ति या ऑब्जेक्ट अगर ऑब्जेक्शन करना चाहते हैं तो वो अप्लाई कर सकते हैं। email आईडी देखिए दोस्तों क्या है आपका, B P S C P A T slash B I H at the rate N I C dot in पर आप भेज सकते हैं। ये आपका email आईडी लिखा हुआ है। इसके अलावा दोस्तों हम बात करते हैं कि ये 782 कौन से कैंडिडेट हैं। चलिए आपको लिस्ट दिखाता हूँ और लिस्ट कहाँ मिलेगा, Official website जो मैंने आपको पहले भी दिखाया है उसी पर आप जाएंगे तो आपको वहाँ पे मिल जाएगा। इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, वहाँ से डायरेक्टली क्लिक करके आप उस वेबसाइट पर जा सकते हैं और लिस्ट को चेक कर सकते हैं। चलिए हम देखते हैं कौन सी लिस्ट और कितने कैंडिडेट वहाँ पर हैं, पूरा एक बार देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स ये पूरा आपका देखिए लिस्ट है। यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है, list of under age candidate less than twenty years of age as on 1/8/2020। दोस्तों वहाँ पर लिखा गया था आपका जो एज है वो 1/8/2020 से कंसिडर किया जाएगा। तो देखिए यहाँ पे लगभग 6 कैंडिडेट ऐसे हैं जो कि less than twenty years, जिनकी एज यहाँ पर 20 साल से कम बन रही है। देखिए इनका डेट ऑफ बर्थ जो है वो 12 और आठवां महीना फिर नौवां महीना दो हज़ार दो हज़ार में इनकी डेट ऑफ बर्थ है, जिसकी वजह से इनका फॉर्म रिजेक्ट किया गया है। इसके अलावा देखिए list of over age candidate general and E W S male more than thirty seven year of age as on एक आठ दो हज़ार बीस। दोस्तों जिनका एज यहाँ पर एक आठ दो हज़ार बीस को ऐड करने पर सैंतीस साल से ऊपर जा रहा है, वो जनरल और ई डब्ल्यू एस के कैंडिडेट मेल वाले हैं। तो देखिए ये सभी कैंडिडेट यहाँ पर इनके फॉर्म रिजेक्ट किए गए हैं। इनको कोई ऑब्जेक्शन करना है तो लिंक के थ्रू ये कर सकते हैं और उनका जो सोलह तारीख को जो है वो लिंक एक्टिव किया जाएगा ऑब्जेक्शन के लिए। अगर दोस्तों हम बात करते हैं ADMIT CARD का, तो हमने देखा है कि बीपीएससी के मैक्सिमम जो ADMIT CARD हैं दस दिन या फिर बारह दिन पहले Official website पर अपडेट किए जाते हैं। तो इसका भी ADMIT CARD आपका दस दिन पहले यानी दोस्तों पंद्रह से लेकर अट्ठारह के बीच में आपके Official website पर अपडेट किए जाएंगे। तो फ्रेंड्स जो भी कैंडिडेट हमारे चैनल पे विजिट कर रहे हैं, वीडियो देख रहे हैं, तो वीडियो को जहाँ जहाँ शेयर कर देते हैं सभी फ्रेंड्स के पास। अगर वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं फ्रेंड्स नए अपडेट नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।